कर्म करते रहिए नदी की तरह, मंजिल अपने आप मिल जाएगी समंदर की तरह। नमस्ते, मैं राधा स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है Radha home tricks. ये तो आप सब जानते ही हैं और आपके दिमाग में कुछ चल रहा हो और इसे आप प्रैक्टिकल करके देख लें और कुछ चीज़ बने और वो सुंदर भी लगे तो उसकी बात ही क्या है। तो चलिए बना लेते हैं आज एक नया DIY. तो आज मैं बना रही हूँ ये कुशन कवर एक, जो मैं बटन से है और एक ये फैब्रिक है मेरे पास, थोड़ी सी पाँच रुपये मीटर वाली लेस है, उससे बनाऊंगी। तो ये मेरे को जो कुशन कवर बनाना है, ये बनाना है बीस बाई बीस का, मतलब बीस इंच बीस इंच ऐसे। तो ये मेरे पास जो कुशन है इसी का मैं बनाऊंगी, क्योंकि इस नाप के ना कुशन मिलते नहीं है मार्केट में। चौबीस बाई चौबीस के मिलते हैं, अट्ठारह बाई अट्ठारह के। और ये कुछ बटन पड़े हैं मेरे पास पुराने, तो इनका यूज करके हम बनाएंगे। तो इसकी वजह से मेरे को ये घर में ही बनाने पड़ते हैं इसके। ये जो वाइट कपड़े देख रहे हैं इस पर जो अभी चढ़ा हुआ है, ये भी मैंने खुद बनाए हैं इसके, एक जोड़ी और बनाए हैं। और ये आज मैं इस कपड़े से एक बना रही हूँ, हाईलाइटर कह सकते हैं आप इसको, ताकि एक जैसे आपने एक नॉर्मल रख रखा है और एक थोड़ा सा आप डिजाइनर सा रख देते हैं तो थोड़ा अच्छा सा लगता है, यूनिक सा उभर के आता है वो डिजाइन उसका। तो ऐसा ही मैं एक बना रही। तो ये मेरे पास एक, एक, एक सवा मीटर का टुकड़ा है और ये ऐसा नहीं है कि पड़ा हुआ था, इसको मैं लेके आई थी काफ़ी दिन पहले, यही सोच के लाई थी कि बनाऊंगी कुशन, लेकिन टाइम नहीं मिला था। तो इस कपड़े में से मैं इक्कीस बाई इक्कीस का एक पीस निकाल लूँगी, क्योंकि चारों तरफ सिलाई में दबेगा तो बीस बाई बीस का तैयार हमारा बन जाएगा। इक्कीस बाई का मैंने कपड़ा निकाला है। अब हम इसका बैक साइड निकालेंगे और इसमें हम लगाएंगे चैन। अगर आपको चैन नहीं लगानी तब तो आप कपड़ा एक साथ काट सकते हैं और एक तरफ सिलाई लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसे इसमें पीछे चैन लगाऊंगी तो उसकी वजह से इसको मैं और इस पर एक तरफ मेरे को इस पे डिजाइन भी करना है, तो इसलिए मुझे अलग-अलग इसके पीस काटने पड़े। और लाइनिंग की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी मोटा कपड़ा है ये, लाइनिंग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है इसमें। तो अभी मैं क्या करूँगी, इसका पीछे के जो पीस कटेंगे वो एक थोड़ा छोटा काटूंगी और एक थोड़ा बड़ा काटूंगी। जैसे हम मार्केट के कुशन लाते हैं तो उसमें होता है ना, ऊपर का पीस थोड़ा छोटा होता है, नीचे का बड़ा। तो इसके ऊपर मैं एक इंच कपड़ा चढ़ाते हुए ये ऐसे रख लूँगी, ताकि जब आप चैन लगाएंगे ना तो ये कपड़ा उसमें एडजस्ट हो जाएगा, छोटा नहीं पड़ेगा। और इसको भी मैं ऊपर वाले को कट कर लूँगी। और ये टोटल इस तरह मैंने इक्कीस बाई इक्कीस का, इक्कीस इक्कीस का ही काटा है, बस एक एक इंच फालतू है। एक दूसरे के ऊपर कपड़ा मैंने चढ़ा दिया है ताकि चैन लगाऊं तब ये एडजस्ट हो जाएगा, चैन दिखेगी नहीं, मतलब मोड़ कर लगाएंगे तब हम इसको।
और ऑलमोस्ट सभी को बनाने आते हैं। तो ये मैंने पेन से भी इस पर निशान लगा दिया जितना कपड़ा एक्स्ट्रा है। अब हमें क्या करना है, मुझे इस पर बनाना है डिज़ाइन। तो मैं चोक की मदद से, और चोक मेरे पास स्काई ब्लू कलर की थी और ऐसा ये कपड़ा था, इस पर दिख भी नहीं रही थी, और अगर मैं पेन से बनाती तो वो फिर छुटता नहीं, तो इसलिए हल्का ये आपको दिखेगा, लेकिन बनने के बाद आपको समझ आ जाएगा। तो मैं नीचे से मैं इसमें थोड़ा सा पेड़ की शेप दे रही हूँ, जैसे नीचे से पेड़ चलता है ना, तो ऐसे ही हल्का हल्का सा इसकी मैं पहले टहनियाँ बना लूँगी, ब्रांचेज, और उसके ऊपर फिर मैं जैसे पत्तियाँ बनती है तो जगह जगह इस तरह क्रॉस सा बना दूँगी, जिससे ये लगे कि जैसे यहाँ पे एक फ्लावर बन जाएगा यहाँ पे, तो इस तरह थोड़ा थोड़ा सा निशान लगा दूँगी जहाँ पे मुझे बटन लगाने हैं। तो ये मैंने रख के भी देखे थे और डोरी भी रख के देखी इसकी। तो अभी हम इसको सिलेंगे। तो ऐसे इस तरह देखो, ये आपको हल्का हल्का दिखाई दे रहा होगा जहाँ मैंने निशान लगा रखे हैं। तो जो जो मैंने निशान लगा रखे हैं इन पर मैं इस तरह, और इस डोरी पर आराम से मशीन चल जाती है, पाँच रुपये मीटर आती है डोरी। तो ये मैंने ब्लैक और येलो कलर की डोरी है, गोल्डन सा कलर है इसमें। और ये इस तरह रखते हुए इस पर मैं चार पांच टहनियाँ सी बना लूँगी, जिससे ऐसा लगे कि हमने, जब हम काम करें कि हमने एक पेड़ बनाया है, मतलब थोड़ा सा देखने वाले को पता चलना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, समझ आना चाहिए। तो ऐसे ही करते हैं। और इस पर थोड़ा सा हल्का सा मेरे को खींचना पड़ रहा था क्योंकि ये पतली सी सिलाई तो थोड़ा सा दिक्कत हो रही थी। तो आपको बिल्कुल ऐसा नहीं करना कि बिल्कुल एक शेप में, जैसे भी आपकी डोरी लग पा रही है आप वैसे लगा सकते हैं। देखो ये मैंने आपको बटन रख के दिखाया, इस तरह मैं इस पर बटन से फूल बनाने हैं। बीच में मैं काला बटन लगा रही हूँ एक बड़े वाला, और उसके चारों तरफ लगाऊंगी येलो बटन, क्योंकि मेरे पास येलो बटन ज़्यादा हैं और दस पंद्रह काले हैं और ये ऑरेंज भी पड़े हुए हैं। तो ये आपके घर के जितने भी पुराने बटन हैं इसमें सब आप लगा सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं कि एक कलर के आपको बटन चाहिए। जितनी भी शर्ट बेकार होती हैं सबके बटन निकाल लीजिए, या बच्चों की कोई भी मतलब स्कूल की शर्ट या घर की शर्ट जब भी आप फेंकें उनके बटन निकाल लो और फिर आप इस तरह बना सकते हैं उनसे एक कुशन कवर। और मेरा तो काम ही देखो कबाड़ से जुगाड़ करना है, पर ये कबाड़ नहीं है, ऐसा नहीं कह सकते, पर हाँ अच्छा लग रहा है बनने के बाद, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और मेन चीज़ है अपने हाथ से बनी हुई चीज़। आप जब अपने हाथ से कुछ बनाते हैं और वो अच्छा भी बन जाता है तो वो एक अलग ही खुशी होती है उससे देख के। तो मैंने नीचे तो ये पांच लगा लिए हैं, इसके ऊपर भी मैं जगह जगह पहले काले बटन ही टाक लूँगी। देखो इतने टक गए हैं ये, अभी और भी मैं दो चार टाकूँगी। तो पहले कालों का काम ख़त्म कर लूँगी धागे से, फिर मैं येलो लगाऊंगी। और येलो लगाने के लिए मैंने इसको ना फ्रेम में लगा लिया है, क्योंकि धागा ये कपड़ा थोड़ा ढीला पड़ रहा था तो उसकी वजह से। तो इस तरह हमें ये इनके चारों तरफ बटन लगाने हैं।
आप धागे से लगाना सकते हैं, धागे से लगा लें, नहीं तो आप चिपका भी सकते हैं, जैसा आपका मन करे आप वैसे कर सकते हैं। तो मैंने ये सारे लगा लिए हैं देखो, और ये एक पेड़ का जैसा पेड़ बनता है उस तरह बन गया है। अब हम पीछे वाला कपड़ा इसका तैयार करते हैं। तो जो हमने छोटा वाला पीस लिया था ना, उसके एक साइड हम ऐसा चैन पे रख के और सिलाई लगा लेंगे, तो इसमें चैन अटैच हो जाएगी। टॉप स्टिच लगा लें, और ये तो लगाना बहुत आसान है, चैन के एक साइड कपड़ा रखो और लगा लो। मैंने ये बहुत लंबी चैन ला रखी है, एक बार में दस मीटर ही ले आई थी, तो इसी में ये रनर भी मैं डलवा के ले आई थी, तो एक ही रनर बहुत है। तो अब मैं इसको बंद करके इसे कट कर लूँगी और इसके ऊपर अब हम लगाएंगे दूसरे वाला कपड़ा। तो उससे पहले हम इसको एक साइड से थोड़ा सा एक इंच मोड़ लेंगे, तो उसके बाद हमें लगाने में बहुत आसानी हो जाएगी। इस तरह रख के पहले हम इसको थोड़ा सा मोड़ लेंगे और ये बिल्कुल हमारा ऐसा बनकर तैयार होगा जैसा हम मार्केट से लेके आते हैं। ये हमने इसमें मोड़ लिया है इसको। अब इसको हमें क्या करना है, देखो जैसे हमने ये चैन के ऊपर इस तरह रखेंगे, इस तरह, ताकि हमारी चैन ढक जाए। और पहले तो साइड में सिलाई लगा देंगे ताकि ये इधर उधर ना हो, हिले ना। हाल तो ये सिलाई में भी कवर हो जाएगा, लेकिन शुरू में आप फिर भी एक सिलाई लगा दें ताकि आपको दिक्कत ना हो, इधर उधर ना भागे। तो पहले इधर एक सिलाई लगाने के बाद फिर हम इस पर ऐसे सीधी सिलाई लगा लेंगे। अब हम इसको सिलाई के ऊपर ही सिलाई लगा रहे हैं, तो ये चैन के ऊपर अटैच होता जा रहा है। और ये बहुत आसान है बनाना, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी आपको बनाने में। बस कपड़े के जो आपने एक छोटा एक बड़ा कपड़ा ले गया, एक चैन के दोनों साइड उनको जोड़ लें और आपका कुशन एक साइड से मतलब बनकर तैयार हो जाएगा। और जब ये तैयार हो जाएगा तो बस कुशन तैयार है। चारों तरफ सिलाई लगाने के बाद फिर कुछ करना ही नहीं होता, फटाफट आपका तैयार हो जाएगा कुशन घर में ही डिजाइनर। तो बनाइए आप भी और बताना मुझे कि आपको कैसा लगा। देखो ये हमारा काम वाला कुशन है जो हमने फ्रंट साइड बनाया है और ये वाला हमारा बैक साइड है। अब हमें कुछ नहीं करना है, इसे रख के ऐसे चारों तरफ इस पर हम सिलाई लगा देंगे और जब फिर हम इसकी चैन खोल लेंगे बीच में से हल्की सी और इसको सीधा कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप, और बिल्कुल आसानी से चल जाती है चैन पे सिलाई, कोई दिक्कत नहीं होती। देखो ये बिल्कुल हमारा यहाँ से इसको हल्का सा चैन को पीछे को करेंगे और हम इसको सीधा कर लेंगे। ये यहाँ से किया, ये खुल गई है और अब हम इसको सीधा करते हैं और हमारा कुशन बिल्कुल रेडीमेड तैयार है। मार्केट से अब अगर आप लेने जाएं तो कम से कम है तीन सौ चार सौ रुपये से कम तो बिल्कुल मिलेगा ही नहीं। और घर में ये अगर आप पचास रुपये का भी कपड़ा लेके आते हैं और बहुत सारे बटन अगर आपके घर में हैं तो बस बन के तैयार हो गया एकदम फटाफट। लीजिए जी, कुशन आपका एक ओके रेडी हो गया बन के एकदम पीस बाई पीस का। तो चलिए लगा के भी देख लेते हैं।
और ये मैंने यहाँ पे रख दिया है पहले सोफे पे। और ये जो पिंक वाले कुशन है ये भी मैंने खुद बनाए हैं, राउंड वाले जो हैं, देख सकते हैं आप कैसे लग रहे हैं, इसके साथ अच्छे लग रहे हैं बहुत। देखो मेहनत करना मेरा काम है, आप पसंद करते हैं नहीं करते हैं वो आपकी मर्ज़ी है कि वीडियो को लाइक करते हैं नहीं करते हैं, या चैनल को सब्सक्राइब करते हैं नहीं करते हैं, वो आपका मन है। देखो मैं ज़बरदस्ती किसी के साथ नहीं कर सकती, पसंद आता है तो लाइक कर सकते हैं, अपनी फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कर सकते हैं, नहीं आता कोई बात नहीं, लेकिन मैं मेहनत तो करती ही रहूँगी। लेकिन अगर फिर भी कहूँगी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। राधे राधे, बाय बाय।